किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। अब कुछ दिनों के पश्चात मध्य प्रदेश में मानसून आ जाएगा और मानसून आने के साथ ही प्रदेश में सोयाबीन की बुआई भी शुरू हो जाएगी। तो सोयाबीन की बुआई से पहले सोयाबीन की बेस्ट वैरायटी का सिलेक्शन करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस वीडियो में मैं आपको सोयाबीन की एक नई और बेस्ट वैरायटी के बारे में बताने वाला हूँ, जिस वैरायटी ने पिछले दो तीन सालों में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है। और कृषि वैज्ञानिकों के अनुसार अगर आप मध्य प्रदेश में सोयाबीन की खेती करते हो तो आपको इस वैरायटी को ज़रूर लगाना चाहिए, क्योंकि इस वैरायटी का उत्पादन भी अधिक निकलता है और इस वैरायटी की खेती करने में खर्चा भी कम आता है। अब अगर उस वैरायटी के नाम के बारे में बात करें तो सोयाबीन की उस नई वैरायटी का नाम है RVSM 1135। किसान भाइयों, इस वैरायटी को राजमाता सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक डॉक्टर वी के तिवारी एवं डॉक्टर एस आर रामगिरी व उनकी टीम के लगातार कई वर्षों के अथक प्रयास एवं गहन रिसर्च के बाद विकसित किया गया है। किसान भाइयों, सोयाबीन की जो वैरायटी है RVSM 1135 ने वर्ष 2018-19 व वर्ष 2019-20 में लगातार दो वर्षों तक A I C R P network के तहत राष्ट्रीय स्तर पर सर्वोच्च उत्पादन देने के कारण प्रथम स्थान प्राप्त किया है। मतलब कि आसान भाषा में समझे तो आज की तारीख में यह एक ऐसी वैरायटी है जो कि वास्तविक रूप से अपनी उच्च उत्पादकता के कारण पहले किसानों के बोरे भरने वाली किस्म बनेगी और बाद में उनकी जेब भरकर उनकी आय को दुगना करेगी। और जिन किसानों ने इस किस्म का बीज रिसर्च सेंटर मुरैना से लिया था, वह किसान इस वैरायटी के दीवाने हो चुके हैं। अब अगर इस वैरायटी की विशेषताओं के बारे में बात करें तो इस वैरायटी का दाना गोल आकार का होता है, दाना मध्यम बोल्ड होता है। इसके अलावा दाना पीला और चमकदार होता है और दाने की नाभि काले रंग की होती है। और ये वैरायटी चौरानवे से छियानवे दिनों में पककर तैयार हो जाती है। इसके अलावा ये वैरायटी येलो मोजेक वायरस एवं चारकोल रोट के प्रति प्रतिरोधक वैरायटी है और इसके अलावा इस वैरायटी में अन्य कीट और रोगों का अटैक भी कम होता है। इस वैरायटी में सफ़ेद रंग के फूल आते हैं और बुआई के 38 से 40 दिनों के पश्चात इस वैरायटी में फूल आना स्टार्ट हो जाते हैं। इस वैरायटी की फलियां चिकनी होती हैं और इस वैरायटी में पकने के बाद फलियां सेटरिंग होने की मतलब कि फलियां चटकने की समस्या बिल्कुल भी नहीं आती है और इस वैरायटी की एक फली में तीन दाने बनते हैं। इसके अलावा इस वैरायटी की अंकुरण क्षमता पिचासी से नब्बे प्रतिशत है और इस वैरायटी के पौधे का आकार अर्ध फैलाव वाला, मध्यम ऊंचाई और लगभग तिरपन से साठ सेंटीमीटर ऊंचाई वाला पौधा होता है। किसान भाइयों, अब अगर बात करें इस वैरायटी का उत्पादन कितना निकलेगा और इस वैरायटी की खेती किस प्रकार से करना चाहिए, तो कृषि वैज्ञानिकों के अनुसार इस वैरायटी का एवरेज उत्पादन 25 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक निकल जाता है। और अगर आप उन्नत तरीके से इस वैरायटी की खेती करते हो तो इस वैरायटी का एवरेज उत्पादन 35 से 40 क्विंटल प्रति हेक्टेयर निकल जाता है। अगर इस वैरायटी की खेती करने के तरीके के बारे में बात करें तो जब आप इस वैरायटी की बुआई करते हो तब आप एक एकड़ में 25 से 30 किलोग्राम बीज दर का प्रयोग करें, मतलब कि एक बीघा में 13 से 15 किलो। और बुआई करते समय लाइन से लाइन के बीच की दूरी 18 इंच रखें। और किसान भाइयों, आप इस वैरायटी की बुआई चौपाई के माध्यम से भी कर सकते हो। चौपाई से अगर आप बुआई करते हो तो पौधे से पौधे की दूरी चार इंच व एक साथ आप तीन तीन बीज डालिए और लाइन से लाइन के बीच की दूरी चौदह इंच रखें। और इस वैरायटी की खेती गर्मी में भी की जा सकती है और गर्मी में भी इस वैरायटी का 10 से 12 क्विंटल प्रति एकड़ उत्पादन निकल जाता है। तो किसान भाइयों, कुल मिलाकर बात करें तो RVSM की ग्यारह डैश पैंतीस वैरायटी बहुत ही अच्छी वैरायटी है। आप अगर इस साल सोयाबीन की खेती करना चाहते हो तो आप इस वैरायटी को ज़रूर ट्राई करें। बाकी आप अपने क्षेत्र में कौन-कौन सी वैरायटियों को लगाते हो और आपको ये वैरायटी कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।